नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से हमारे YouTube channel में। दोस्तों, 8 अप्रैल दिन सोमवार इस साल की सबसे बड़ी अमावस्या चैत्र अमावस्या। इस दिन भगवान महादेव के आशीर्वाद से बना दिव्य और दुर्लभ महाशुभ संयोग काल सर्प योग। बारह राशियों में से छह राशियाँ होंगी करोड़पति मालामाल। यूँ कहें कि अब भगवान महादेव की कृपा से बारह राशियों में से छह राशि वालों को 8 अप्रैल यानी कि चैत्र अमावस्या के दिन स्वयं विधाता भी नहीं रोक सकते करोड़पति बनने से, मालामाल बनने से। अब भगवान महादेव स्वयं इन छह राशि वालों के जीवन के सभी दुख, दर्द और कष्ट दूर करने वाले हैं और अब इन छह राशि वालों के जीवन में भगवान महादेव के आशीर्वाद से आने वाली है अपार खुशियां ही खुशियां, जिससे अब ये छह राशि वालों का जीवन बदल जाएगा। दोस्तों, ये राशियां कौन-कौन सी है जो भगवान महादेव की कृपा से 8 अप्रैल चैत्र अमावस्या के दिन करोड़पति बनने वाली है, धन से मालामाल बनने वाली है। आज इस वीडियो में हम आपको उन भाग्यशाली राशियों के बारे में बताने वाले हैं, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें, बिल्कुल भी वीडियो को मिस ना करें, क्योंकि ये वीडियो छह राशि वालों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है। दोस्तों, वीडियो को शुरू करें। सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि भगवान महादेव के सभी भक्त इस वीडियो को एक लाइक अभी करें। कमेंट बॉक्स में जय श्री राम या हर हर महादेव अवश्य लिखें, जिससे भगवान महादेव की कृपा आपके और आपके परिवार के ऊपर सदैव बनी रहे। और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करें, ज़रूर शेयर करें। दोस्तों, आपको बता दें, हिंदू धर्म में अमावस्या का दिन बेहद खास माना जाता है। इस दिन स्नान, दान, पूजा पाठ में तर्पण आदि करना लाभकारी माना गया है। दोस्तों, आपको बता दें कि धार्मिक दृष्टि से अमावस्या का विशेष महत्व होता है। चैत्र महीने के कृष्ण पक्ष के आखिरी दिन अमावस्या होती है। इस दिन स्नान, दान और पितृदोष से मुक्ति के लिए धार्मिक कर्म किए जाते हैं। गरुड़ पुराण के अनुसार अमावस्या को पूर्वज अपने वंशजों के यहाँ जाते हैं और उनसे भोजन ग्रहण करते हैं। पितरों की आत्मा तृप्ति के लिए चैत्र अमावस्या पर तर्पण करना श्रेष्ठ माना जाता है। चैत्र अमावस्या के अगले ही दिन यानी नौ दिवसीय चैत्र नवरात्रि शुरू हो जाती है। आपको बता दें कि चैत्र अमावस्या 8 अप्रैल 2024 सोमवार को है।
इस दिन साल 2024 की पहली सोमवती अमावस्या का संयोग बन रहा है। इसके अलावा इस दिन सूर्य ग्रहण भी लग रहा है। चैत्र अमावस्या को भूतड़ी अमावस्या भी कहा जाता है, क्योंकि इस दिन नकारात्मक शक्तियां सक्रिय होती हैं। पंचांग के अनुसार चैत्र अमावस्या की शुरुआत 8 अप्रैल 2024 सुबह तीन बजकर इक्कीस मिनट पर होगी और इसका समापन 8 अप्रैल 2024 को रात ग्यारह बजकर पचास मिनट पर होगी। चैत्र अमावस्या जीवन से दुख और नकारात्मकता को दूर करने में मदद कर सकती है। इस दिन गंगा नदी में स्नान करने से आरोग्य की प्राप्ति होती है। साथ ही पितरों का श्राद्ध और तर्पण करने से पितरों का आशीर्वाद मिलता है। पितरों को वैकुंठ धाम मिलता है और परिवार वालों की वंश वृद्धि होती है। चैत्र अमावस्या व्यक्तियों के पापों को दूर करती है और उन्हें भगवान विष्णु का आशीर्वाद प्राप्त होता है। अमावस्या के दिन पितरों की आत्मतृप्ति के लिए ब्राह्मणों को भोजन कराया जाता है। इन कार्यों को करने से पितृदोष भी दूर होते हैं। दोस्तों, आपको बता दें, 8 अप्रैल 2024 चैत्र अमावस्या पर सूर्य ग्रहण भी लग रहा है। सूर्य ग्रहण की शुरुआत रात नौ बजकर बारह मिनट से होगी और इसका समापन मध्यरात्रि एक बजकर पच्चीस मिनट पर होगा। सूर्य ग्रहण की कुल अवधि 4 घंटे 25 मिनट तक रहेगी। ये सूर्य ग्रहण मीन राशि स्वाति नक्षत्र में लगेगा। चलिए अब आपको बता दें कि भगवान महादेव किन राशि वालों पर अपनी अत्यधिक कृपा बरसाने वाले हैं, जिसके प्रभाव से इन राशि वालों के जीवन में अब आने वाली है अपार खुशियां ही खुशियां। दोस्तों, आपको बता दें कि भगवान महादेव की विशेष कृपा इन राशि वालों पर होने वाली है। भगवान महादेव की कृपा से इन राशि वालों के जीवन के सभी दुख, दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं। इन राशि वालों को भगवान महादेव के आशीर्वाद से अपने जीवन में अनेकों प्रकार के लाभ, धन लाभ और बड़ी-बड़ी सफलताओं की प्राप्ति होने वाली है, जिससे इन राशि वालों का जीवन बदल जाएगा। जिन खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों पर भगवान महादेव की कृपा होने वाली है, उन खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों में से जो पहली राशि आती है वो है मकर राशि। मकर राशि वालों को बता दें कि आपके ऊपर भगवान महादेव की अपार कृपा दृष्टि बनी रहेगी, जिससे इन्हें धन लाभ प्राप्ति होने की संभावना है। आपको बता दें, इस राशि के लोगों को व्यापार और व्यवसाय में वृद्धि होगी। जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें पद में तरक्की मिलेगी। जो लोग विदेश में रहकर नौकरी करना चाहते हैं या पढ़ाई करना चाहते हैं, उन्हें विदेश में नौकरी और पढ़ाई करने की संभावना बन रही है।
साथ ही साथ इस राशि के लोगों की आय में वृद्धि होगी। जो लोग व्यापारी हैं उनको व्यापार में ज़्यादा मुनाफा होने की संभावना बनी हुई है। आप अपने सभी कार्यों को सफलतापूर्वक पूरा करेंगे। भगवान महादेव की विशेष कृपा मकर राशि वालों आपके ऊपर बन रही है, जिससे आपके जीवन के सभी दुख, दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं और आपको अपने जीवन में मिलने वाली है अब अपार खुशियां ही खुशियां, जिससे मकर राशि वालों आपका जीवन बदल जाएगा। अगली राशि है मेष राशि। मेष राशि वालों को बता दें कि भगवान महादेव की कृपा से आप लोगों के लिए समय बहुत ही अब अच्छा आने वाला है। भगवान महादेव आपके ऊपर बेहद प्रसन्न हैं। आपके मान सम्मान और प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। मेष राशि वालों, जिसकी वजह से समाज में आपकी प्रशंसा की जाएगी। आपको बता दें कि भगवान महादेव की कृपा से आपको अब सफलता के नए अवसर प्राप्त होने वाले हैं। उन अवसरों को प्राप्त करके आप अपने जीवन में आगे बढ़ेंगे। आपको बता दें, जो भी आपके रुके कार्य थे वे अब समय पर पूरे होने लगेंगे। आपको बता दें कि जो भी कार्य आप शुरू करना चाहते हैं उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त होगी। भगवान महादेव के आशीर्वाद से मेष राशि वालों आपके आय के साधनों में वृद्धि होगी। दोस्तों, भगवान महादेव के आशीर्वाद से आपको धन लाभ प्राप्ति के अनेकों अवसर प्राप्त होंगे। आपके घर परिवार में खुशनुमा माहौल रहेगा। साथ ही साथ आपके कारोबार में वृद्धि होगी। सामाजिक क्षेत्रों में सफलता प्राप्त होगी। अचानक से धन लाभ प्राप्ति की भी आपके लिए संभावना बन रही है। साथ ही साथ यदि आप नया वाहन या मकान खरीदने को लेकर कोई योजना बना रहे हैं तो वो योजना भी आपकी अवश्य सफल होगी। महादेव की विशेष कृपा मेष राशि वालों आपके ऊपर बन रही है। समय अब आपकी पूर्णता पक्ष में है। समय का आप भरपूर लाभ उठाएं। समय को अपने हाथ से ना जाने दें। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि आती है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि वालों को बता दें, भगवान महादेव के आशीर्वाद से आपको बहुत जल्द कोई शुभ संदेश मिलने के योग बन रहे हैं। दोस्तों, आपके द्वारा की गई मेहनत का अब आपको फायदा प्राप्त होगा। आपको बता दें, भगवान महादेव की कृपा से ही आपकी आर्थिक स्थिति पहले से बेहतर होगी। आपके रुके हुए कार्य अब सफलतापूर्वक बनेंगे। दोस्तों के साथ मेलजोल बढ़ेगा। साथ ही साथ इस राशि के लोगों को अनेक प्रकार के लाभ, धन लाभ और बड़ी सफलताओं की प्राप्ति होने वाली है। जीवन साथी का पूरा सहयोग आपको प्राप्त होगा। आपकी मधुर वाणी की वजह से ही आपके सभी कार्य पूरे होंगे।
भगवान महादेव की विशेष कृपा आपके ऊपर बनी हुई है, जिसकी वजह से आपके धन संबंधित जो भी परेशानियां हैं वे सभी परेशानियां दूर होंगी और साथ ही साथ जो भी कार्य आपके सालों साल से रुके हुए थे वे कार्य अब आपके सफलतापूर्वक पूरे होंगे। आपको बता दें कि भगवान महादेव की विशेष कृपा वृषभ राशि वालों आपके ऊपर बन रही है। आप दिन दुगुनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे और अपने जीवन में आगे बढ़ेंगे। आप अपनी सफलताओं के अब झंडे गाड़ देंगे, जिसे दुनिया आपका जलवा देखेगी। कहना गलत नहीं होगा, भगवान महादेव के आशीर्वाद से अब आपके लिए समय बहुत ही अच्छा साबित होने, होने वाला है। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि आती है वो है कन्या राशि। कन्या राशि वालों को बता दें, भगवान महादेव की विशेष कृपा आपके ऊपर बनी हुई है। कन्या राशि वालों आपको बता दें, ना केवल आपको धन लाभ होगा बल्कि आपके व्यापार में खूब वृद्धि भी होगी। इसके अलावा जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें नौकरी में पदोन्नति के साथ साथ वेतन वृद्धि के पूरे योग हैं। साथ ही साथ जो लोग विदेश में नौकरी करने का सपना देख रहे हैं उनका ये सपना पूरा होने के योग बन रहे हैं। भगवान महादेव की विशेष कृपा कन्या राशि वालों आपके ऊपर बन रही है। साथ ही साथ जो लोग व्यापार करते हैं उन्हें व्यापार में अधिक मुनाफा होगा। धन लाभ प्राप्ति के अनेक अवसर कन्या राशि वालों अब आपको मिलने वाले हैं। साथ ही साथ जो लोग संतान प्राप्ति की इच्छा रखते हैं उन्हें संतान प्राप्ति होगी और साथ ही साथ उनके घर परिवार में खुशनुमा माहौल रहेगा, प्रेम संबंध मजबूत होंगे। साथ ही साथ आपके सभी कार्य सफलतापूर्वक पूरे हो जाएंगे। साथ ही साथ जो लोग नया वाहन या घर खरीदने की योजना बना रहे हैं तो वो योजना भी इनकी अवश्य ही सफल होगी। भगवान महादेव की आपके ऊपर कृपा दृष्टि बनी हुई है, आपकी समस्त मनोकामनाएं पूरी होगी और भगवान महादेव अब आपको अपने जीवन में अनेक प्रकार के लाभ, धन लाभ और सफलता की प्राप्ति कराएंगे, जिससे कन्या राशि वालों आपका जीवन बदल जाएगा। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि आती है वो है सिंह राशि। सिंह राशि वालों को बता दें कि भगवान महादेव की कृपा से ही आपके लिए समय अब बहुत ही बेहतरीन होने वाला है। आपको बता दें, आपको ना केवल मान सम्मान मिलेगा बल्कि समाज द्वारा आपकी काफी तारीफ भी की जाएगी। इसके अलावा आपको अपने जीवन में ऐसे नए अवसर मिलने वाले हैं जिससे आपके जीवन में अच्छा बदलाव होगा। जी हाँ दोस्तों, भगवान महादेव की कृपा आपके ऊपर बन रही है। इसके साथ ही आपको काफी धन लाभ भी होगा। जब एक तरफ परिवार में खुशियों का माहौल बना रहेगा, वहीं दूसरी तरफ व्यापार में वृद्धि होगी। सिंह राशि वालों, अब आपको चारों तरफ से लाभ ही लाभ मिलने वाला है। भगवान महादेव की कृपा आपके ऊपर बन रही है। साथ ही साथ जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें नौकरी में पदोन्नति के साथ साथ वेतन वृद्धि के भी पूरे योग बन रहे हैं। सिंह राशि वालों, आपको बता दें कि भगवान महादेव की कृपा से अब आपके लिए धन प्राप्ति के अनेकों अवसर प्राप्त होंगे, जिससे आपका जीवन बदल जाएगा और आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी।
इसके साथ ही आपके घर परिवार में खुशियों का माहौल रहेगा। जो लोग संतान प्राप्ति की इच्छा रखते हैं, उन्हें संतान प्राप्ति का सुख मिलेगा, जिससे घर परिवार में खुशियां ही खुशियां होंगी। दोस्तों, आपको बता दें कि भगवान महादेव की कृपा से सिंह राशि वालों अब आपके जीवन में आपको अपार खुशियों की प्राप्ति होगी, जिससे आपका जीवन बदल जाएगा। कहना गलत नहीं होगा, सिंह राशि वालों भगवान महादेव के आशीर्वाद से अब समय आपके लिए पूर्णतः पक्ष में है। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि आती है वो है धनु राशि। धनु राशि वालों को बता दें कि भगवान महादेव की कृपा से अब आपको बहुत जल्दी अच्छी खबर मिलने के योग बन रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें आपकी मेहनत का अब आपको फल मिलने वाला है। आपको बता दें जो आपने मेहनत की है उसका फल अब आपको प्राप्त होगा, जिससे आपकी खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा। आपको बता दें आपके रुके हुए कार्य भगवान महादेव के आशीर्वाद से अब समय पर पूरे होंगे। आपको अपने परिवार तथा दोस्तों का पूरा साथ मिलेगा। आपको बता दें कि आप लोगों के ऊपर भगवान महादेव की असीम कृपा बनी हुई है और भगवान महादेव की कृपा से आपके धन संबंधित सभी परेशानियां दूर हो जाएंगी और आपको धन प्राप्ति के अनेकों अवसर प्राप्त होंगे। धन में खूब वृद्धि होगी और अनेक प्रकार के लाभ, धन लाभ और बड़ी-बड़ी सफलताएं अब आपको प्राप्त होने वाली है। आपको बता दें कि भगवान महादेव की कृपा आपके ऊपर विशेष रूप से बन रही है। साथ ही साथ आपको बता दें जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें नौकरी में पदोन्नति के साथ साथ वेतन वृद्धि के भी योग बन रहे हैं। आपको बता दें भगवान महादेव की कृपा से धनु राशि वालों आपके जीवन की समस्त परेशानियों का अब अंत होगा और आपको अपने जीवन में मिलने वाली है अब अपार खुशियां ही खुशियां, जिससे आपका जीवन बदल जाएगा। इस लिस्ट में जो अगली राशि आती है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों को बता दें कि भगवान महादेव की कृपा से ही आपके जीवन में अब खुशियों का भंडार आने वाला है। जी हाँ दोस्तों, भगवान महादेव आपके ऊपर बेहद प्रसन्न हैं। आपके जीवन में अब आपको बहुत बड़ी खुशखबरियां मिलने वाली है, जिससे आपका जीवन बदल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कुंभ राशि वालों, आपने जो भी मेहनत की है उस मेहनत का अब आपको फल प्राप्त होने वाला है। साथ ही साथ जो भी आपके रुके हुए कार्य हैं वे कार्य अब सफलतापूर्वक पूर्ण होंगे और साथ ही साथ जो लोग व्यापार करते हैं उन्हें व्यापार में लाभ मिलेगा। उनका व्यापार दिन दुगना रात चौगुनी तरक्की करेगा। उनको हर तरफ से अब लाभ ही लाभ मिलेगा। कुंभ राशि वालों, अब आपके जीवन में चारों तरफ से खुशियां ही खुशियां मिलेगी। भगवान महादेव आपके ऊपर बेहद प्रसन्न हैं। साथ ही साथ जो लोग नौकरी करते हैं उनको नौकरी में प्रमोशन और वेतन वृद्धि के योग बन रहे हैं। साथ ही साथ जो लोग नौकरी की तलाश में हैं उनको मनचाही नौकरी भी मिलेगी। साथ ही साथ आपको बता दें यदि आपका कोई पैसा रुका हुआ है वो पैसा भी आपको जल्द ही वापस मिलेगा।
साथ ही साथ आपके व्यापार में जो भी रुकावटें आ रही है वे रुकावटें खत्म होंगी और आपके जीवन में अब खुशियां ही खुशियां होंगी। कुंभ राशि वालों, आप अपने जीवन में एक नई खुशी का एहसास करेंगे। भगवान महादेव की विशेष कृपा आपके ऊपर कुंभ राशि वालों बन रही है। समय आपके लिए पूर्णता पक्ष में है। इस समय का भरपूर लाभ उठाएं और समय को अपने हाथ से ना जाने दें। अगली राशि आती है मिथुन राशि। दोस्तों, मिथुन राशि वालों को बता दें, भगवान महादेव की विशेष कृपा आपके ऊपर बन रही है। आपको आने वाले समय में अब आय और नौकरी में पदोन्नति मिलेगी, व्यापार में अचानक लाभ मिलेगा और आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। सभी अधूरे आर्थिक कार्य पूरे होंगे और परिवार में शांति व आनंद का वातावरण रहेगा। आपको कोई बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। भगवान महादेव की कृपा से आपके सभी कार्य सफल होंगे। व्यवसाय में अचानक लाभ होगा और इसमें एक धन लाभ प्राप्ति के आपके अनेक योग बन रहे हैं। भगवान महादेव की कृपा से ही मिथुन राशि वालों अब आपके जीवन में आपको अपार खुशियों की प्राप्ति होने वाली है, जिससे आपके जीवन में खुशियां ही खुशियां होंगी। साथ ही साथ जो लोग नया वाहन या मकान खरीदने को लेकर कोई योजना बना रहे हैं तो वो योजना इनकी अवश्य ही सफल होने वाली है। संतान प्राप्ति का भी सुख मिथुन राशि वालों अब आपको मिलने वाला है, जिसे घर परिवार में होंगी खुशियां ही खुशियां। कहना गलत नहीं होगा मिथुन राशि वालों, भगवान महादेव के आशीर्वाद से अब समय आपके लिए पूर्णता पक्ष में रहने वाला है। समय का भरपूर लाभ उठाएं और समय को हाथ से ना जाने दें। इन राशि वालों के जीवन में होगी अब खुशियां ही खुशियां। दोस्तों, भगवान महादेव का आशीर्वाद आपको, आपको, आपके परिवार को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय महादेव अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो मित्रों, आज के लिए बस इतना ही। फिर मुलाकात होगी एक नए और ताज़ा एपिसोड में। तब तक के लिए नमस्कार।